आपको आपके वीडियो के अंदर जो देख रहे हो उसके अंदर प्रैक्टिकली लड़का बात करते हुए दिखेगा आपको कि वो कैसे ऑनलाइन ऑर्डर लेता है, कैसे कोटेशन बनाता है, कैसे वो उसको माल को डिस्पैचिंग होती है, उसके बाद में कैसे वो पैकिंग होता है। को लगता है कि मैं सूरत ऑर्डर देता हूँ तो कुछ लोग फ्रॉड होते हैं जो क्या माल मंगाते हैं और क्या माल भेज देते हैं। उन सब चीजों से आपको अगर बचना है तो दोस्तों केसरिया टेक्सटाइल कंपनी पर हर व्यक्ति का विश्वास बना हुआ है। आज यही है विश्वास के कारण हम लोग इतने व्यापारियों के साथ में व्यापार कर रहे हैं और वो भी एक बार के लिए व्यापार नहीं करते, निरंतर व्यापार उनके साथ में हमारा चालू रहता है। रिपीटेड ऑर्डर हमारे पास में रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं रितेश मोदी केसरिया टेक्सटाइल कंपनी में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर देने से घबराते हो तो आज मैं पूरी प्रक्रिया बताऊंगा और आपको स्क्रीन के ऊपर हमारा ऑर्डर प्रोसेसिंग भी बताऊंगा। एक लड़का कैसे बात कर रहा है, कैसे आपको पूरी हैंडलिंग हमारी आपको एक वीडियो के माध्यम से मिलेगी। आप आज का ये वीडियो स्किप मत कीजिएगा। आप जो को लगता है कि मैं सूरत ऑर्डर देता हूँ तो कुछ लोग फ्रॉड होते हैं जो क्या माल मंगाते हैं और क्या माल भेज देते हैं। उन सब चीजों से आपको अगर बचना है तो केसरिया टेक्सटाइल कंपनी में आप ऑर्डर दे सकते हो। दोस्तों केसरिया टेक्सटाइल कंपनी पर हर व्यक्ति का विश्वास बना हुआ है। आज यही है विश्वास के कारण हम लोग इतने व्यापारियों के साथ में व्यापार कर रहे हैं और वो भी एक बार के लिए व्यापार नहीं करते, निरंतर व्यापार उनके साथ में हमारा चालू रहता है। रिपीटेड ऑर्डर हमारे पास में रहते हैं।
सूरत रेलवे स्टेशन से केसरिया टेक्सटाइल कंपनी कैसे पहुंचा जाता है? सूरत रेलवे स्टेशन से बाहर निकलते ही आपको बाएं ओर मुड़ना है। थोड़ी दूरी पर आपको केसरिया टेक्सटाइल कंपनी का बैनर दिखेगा। आगे बढ़ते हुए आपको एक पुल नजर आएगा जिस पर चलकर आपको बाएं ओर मुड़ना है। फिर एक और पुल आएगा जहां से आपको नीचे जाना है। पुल के नीचे से भी आपको सीधे ही चलना है और यहाँ आप हैं, अपनी मंजिल पर पहुंच चुके हैं, सूरत के मिलेनियम टेक्सटाइल मार्केट, जहां पर पहले मंजिल पर केसरिया टेक्सटाइल कंपनी का बोर्ड आपको स्वागत करेगा। धन्यवाद।
दोस्तों आज का ये पूरा प्रोसेस आपको दिखाऊंगा। आपको आपके वीडियो के अंदर जो देख रहे हो उसके अंदर प्रैक्टिकली लड़का बात करते हुए दिखेगा आपको कि वो कैसे ऑनलाइन ऑर्डर लेता है, कैसे कोटेशन बनाता है, कैसे वो उसको माल को डिस्पैचिंग होती है, उसके बाद में कैसे वो पैकिंग होता है। दोस्तों सबसे पहले आपको जो स्क्रीन पे जो नंबर जो दिख रहा है उस नंबर पे कॉल करना है। दोस्तों कॉल करने के बाद में लड़का जब फोन उठाता है तो वह आपको सादर आपको नमस्कार करेगा, आपको हाय हेलो करेगा, अपनी कंपनी के बारे में बताएगा। उसके बाद में वो आपसे आपकी रिक्वायरमेंट वो पूछेगा कि आपको क्या चीज की रिक्वायरमेंट है। उसके बाद में आपसे जानकारी लेगा कि आप कौन से स्टेट से बात कर रहे हो। स्टेट से बात करने के बाद में आपको वो कलेक्शन भेजेगा। एक पीडीएफ के माध्यम से आपको तीन एमबी, चार एमबी, पांच एमबी की वो फाइल भेजता है। क्योंकि पीडीएफ हम लोग क्यों भेजते हैं, फोटो हम लोग क्यों नहीं भेजते, उसके पीछे का एक रीजन बताता हूँ दोस्तों। पीडीएफ हम लोग इसलिए भेजते हैं कि आप अगर उसको जूम करो तो आपको जो उसके अंदर जो बारीक बारीक डिजाइन है वो भी आपको देखने को मिलेगी। डिटेल्स पूरी होती है पीडीएफ के अंदर। एक पीडीएफ के अंदर उसकी प्रोडक्ट की पूरी डिटेल्स भी मिल जाएगी, प्रोडक्ट की रेंज में क्या है वो भी मिल जाएगी, प्रोडक्ट के अंदर कलर कितने हैं वो भी मिल जाएँगे, सारी की सारी एक पीडीएफ के अंदर आपको डिटेल्स मिल जाएगी। जब आपको वो पीडीएफ भेजता है व्हाट्सएप के माध्यम से तो आपको वो पीडीएफ मिलती है, आप उसको खोलते हो, ओपन करते हो, उसमें से सेलेक्ट करते हो, जो जो चीज़ें पीडीएफ पसंद होती है आपको वो आप मुझे वापस से भेजते हो। हमारा लड़का वापस से वो पीडीएफ देखता है, देखने के बाद में वो एनालिसिस करता है कि आप जिस स्टेट के थे उस स्टेट के हिसाब से चॉइस किया है। उसके बाद में वो स्टॉक चेक करता है, स्टॉक चेक करता है कि जो मैडम ने माल लिखा है, सर ने जो माल लिखा है वो पूरा कंप्लीट मेरे पास में रेडी है क्या। जब रेडी होता है तो वो आपसे पेमेंट की बात करता है, पेमेंट की प्रोसेसिंग करवाता है। जैसे ही पेमेंट की प्रोसेसिंग हो जाती है वो जो ऑर्डर है वो हमारे डिस्पैच डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट में चला जाता है। डिस्पैच डिपार्टमेंट में जब जाता है तो उसको वेरीफाई किया जाता है कि ये माल कौन से गोडाउन का है। दोस्तों हमारे हर डिपार्टमेंट के एक वेयर हाउस है, साड़ी का वेयर हाउस अलग है, कुर्ती का वेयर हाउस अलग है, सूट का वेयर हाउस अलग है। वो उस डिपार्टमेंट में जाता है। साड़ी का ऑर्डर जो होता है वो साड़ी के डिपार्टमेंट जाता है, कुर्ती का ऑर्डर होता है वो कुर्ती के डिपार्टमेंट में जाता है, सूट का जो ऑर्डर होता है वो सूट के डिपार्टमेंट में जाता है। तो आप जितनी ज्यादा प्रोडक्ट की वैरायटी अपने यहाँ पे कोटेशन में चूज करते हो वो उसी के अकॉर्डिंग जाता है। फिर हमारे जो डिस्पैच के लड़के हैं, डिस्पैचिंग का जो फ्लोर मैनेजर होता है वो उस माल को देखता है, पूरा का पूरा माल एक जगह इकट्ठा होता है। एक जगह इकट्ठा होने के बाद में वो माल हमारा फ्लोर मैनेजर द्वारा चेक किया जाता है कि उसकी पैकिंग कैसी है, उसका माल कैसा लिया हुआ है। उसको फ्लोर मैनेजर को ऐसा लगता है ये पैकिंग प्लास्टिक की थैली में किया हुआ है तो उसको लगता है कि बॉक्स में जाना चाहिए माल, तो उसको वो बॉक्स में भेजता है। उसको लगता है कि साड़ी जो इन्होंने ली है उसकी जो थैली है वो मुझे पुरानी नजर आ रही है, तो वो उसको चेंज करवाता है। फ्लोर मैनेजर पूरे ऑर्डर को अपनी आँखों के सामने से वापस से निकालता है। उसके बाद में वो वापस से ऑर्डर जाता है बिलिंग के अंदर, माल पूरा बिलिंग होता है। उसके बाद में भी हम लोग रुकते नहीं है। हमारा एक स्टॉक मैनेजमेंट का आदमी जो हर स्टेट वाइज स्टॉक को चेक करता है कि कौन से स्टेट में क्या चीज चलती है, उसको पूरा एनालिसिस करता है कि इन्होंने ये माल लिखाया है और ये माल जा रहा है, ये ओके है क्या। वो फिर अपने कस्टमर्स को फोन करता है, सर आपने जो माल लिखा है वो आपने तुरंत जो भी माल लिखाया वो एकदम हमारे यहाँ से ओके है, हम लोग इस माल को डिस्पैच कर रहे हैं। उसके बाद में वो माल पार्सल में भरा जाता है। जब पार्सल में माल भरा जाता है तो उसका एक वीडियो बनता है, वो वीडियो आपको मिलता है कि हमने ये आपका माल है, एक एक प्रोडक्ट दिखा के वीडियो बनता है, वो माल आपको हम लोग भेजते हैं। तो दोस्तों इतना ट्रांसपेरेंसी के साथ में हम लोग काम करते हैं। ट्रांसपोर्ट में जाने के बाद में हम लोग जब ट्रांसपोर्ट में पार्सल पैकिंग करते हैं तो उसका पैकिंग का जो मटेरियल होता है वो भी हम लोग हाई क्वालिटी का यूज करते हैं। जो पत्ती लगती है ट्रांस, जब माल को कलतान को जब सिलाई करते हैं, पार्सल को जब सिलाई करते हैं तो उसके ऊपर जो पत्ती लगती है वो भी निर्धारित होती है हमारी कि कौन से कार्टून पे कितनी पत्ती लगनी चाहिए। उसको जब पैक किया जाता है उसके बाद में वो माल ट्रांसपोर्ट के लिए निकलता है। अब हमारा ट्रांसपोर्ट में जब माल निकलता है तो वो भी हम लोग ट्रांसपोर्ट वाइज भेजते हैं कि कर्नाटक का माल निकल रहा है तो इस ट्रांसपोर्ट में जाना चाहिए, गुजरात का माल निकल रहा है तो इस ट्रांसपोर्ट में जाना चाहिए, राजस्थान का माल निकल रहा है तो इस ट्रांसपोर्ट में जाना चाहिए, यूपी बिहार का माल निकल रहा है तो वो इस ट्रांसपोर्ट में जाना चाहिए। हर चीज हमारी व्यवस्थित रहती है। हर एक डिपार्टमेंट के ऊपर एक हेड और एक आदमी लगा हुआ रहता है, वो हर चीज की वॉचिंग करता है। जब माल आपको हमारे यहाँ से जब निकल जाता है तो आपको एक मैसेज मिलता है कि आपका माल निकल गया है, बिलिंग की डिटेल्स नहीं मिलती है। अगले दिन सुबह जब बिल्टी आती है, जो पार्सल हम लोग भेजते हैं, तो चालान का एक रिसिप्ट आता है ट्रांसपोर्ट की तरफ से। वो रिसिप्ट भी हम लोग आपको व्हाट्सअप करते हैं और वो आपको जब ट्रांसपोर्ट में आप जाओगे, वो रिसिप्ट का दिखाओगे तो आपको ट्रांसपोर्ट वाला वो माल दे देता है। तो दोस्तों, अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर दे रहे हो तो केसरिया टेक्सटाइल कंपनी में आप आंख बंद करके ऑर्डर दे सकते हो। आप चाहे जितना पैसा आपको ऑर्डर देना है, जैसे आपका 10 लाख का माल लेना हो या 50 लाख का माल लेना हो, आप निश्चित होके, आप बिना निश्चित होके आप केसरिया टेक्सटाइल कंपनी में ऑर्डर दे सकते हो। दूसरी चीज मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों, आप हमेशा हमारे कंपनी का जो अकाउंट नंबर है उसी में ऑर्डर दीजिए, उसी में पैसा ट्रांसफर कीजिए। आपको लड़का ये नहीं बोलेगा कभी भी कि आप इस अकाउंट में जमा करा दो। हमारे यहाँ पे पूरी सिक्योरिटी सिस्टम है, आपका पैसा कभी भी व्यर्थ नहीं जाएगा। आपको सिर्फ और सिर्फ केसरिया टेक्सको प्राइवेट लिमिटेड के अकाउंट के अंदर पैसा जमा करवाना है दोस्तों। आप पैसा जमा करवाने के बाद में आपकी प्री प्रोसेसिंग चालू हो जाती है। तो दोस्तों, ऑनलाइन अगर ऑर्डर देना चाहते हो तो केसरिया टेक्सटाइल कंपनी में दे सकते हो आप ऑर्डर। और ये प्रोसेस जो आपके लिए बताई गई है वो एक और ये जो चीजें जितना भी काम होता है वो 24 घंटे के अंदर अंदर हम लोग कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों, ये रही आज ऑनलाइन की बातें, जो ऑनलाइन में आप ऑर्डर देते हो वो कैसे प्रोसेस होता है। तो आज का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताओ। बहुत बहुत धन्यवाद।
साड़ी कुर्ती या हो लहंगा, सही दाम का नाम केसरिया, सही दाम का नाम केसरिया।